हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं dhanesh और आप देख रहे हैं krishak india krishak bharat। Doston आज के समय में मुर्गी पालन करना बहुत ही ज़्यादा कठिन हो गया है, क्योंकि दाना का रेट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। ऐसे में अगर हम 200 मुर्गी पालते हैं तो उसे किस तरह से पालन करें, कैसे उसमें बचत करें ताकि हमें कम खर्च आए और उसमें बचत ज़्यादा हो। दोस्तों जब हम मुर्गी पालते हैं तो उसको अच्छा क्वालिटी का दाना देते हैं और अच्छा क्वालिटी का दाना देते हैं तो उसका वज़न सही तरीक़ा से बढ़ता है, और अगर हम दाना की क्वालिटी में कमी करते हैं तो उसका वज़न सही तरीक़ा से नहीं बढ़ पाता और हमें फ़ायदा कम होता है। तो ऐसा नहीं है कि हम मुर्गी को रेडीमेड फीड के द्वारा ही सही तरीक़ा से पाल सकते हैं। सही पोषक तत्व सिर्फ रेडीमेड फीड में ही नहीं होता है, उसे हम फ्री रेंज एरिया में भी छोड़ सकते हैं, घर का बना हुआ फीड भी दे सकते हैं, किचन वेस्ट भी दे सकते हैं, क्योंकि देसी मुर्गी है भाई, उसको कुछ भी आप दे सकते हैं, वो सभी चीज़ों को खा करके पचा लेती है। लेकिन एक ही प्रकार के, जैसे सिर्फ चावल ही चावल या बाजरा ही बाजरा दे करके मुर्गी पालन नहीं कर सकते, क्योंकि एक ही अनाज में सभी पोषक तत्व नहीं होता है। हमें कई प्रकार के अनाज को मिला करके फीड बनाना चाहिए, जैसे कि मक्का हो गया, बाजरा हो गया, आपका छोटा जो चावल का टुकड़ा होता है उसको आप उसमें मिला सकते हैं, या गेहूं का छोटा-छोटा बारीक टुकड़ा भी उसमें आप मिला सकते हैं। ऐसा के प्रकार के अनाज को मिलाएंगे तो मुर्गियों को पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व मिल जाता है। कई किसान साथी मुर्गियों को अच्छा क्वालिटी का दाना तो देते हैं, लेकिन बहुत ही कम मात्रा में देते हैं। उससे मुर्गियों को कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, चाहे आप जितना भी अच्छा क्वालिटी का दाना दें, लेकिन अगर आप कम देते हैं तो मुर्गियों का वज़न नहीं बढ़ता है। उसको पर्याप्त मात्रा में भोजन चाहिए, उसका पेट हमेशा भरा होना चाहिए। दोस्तों बहुत से किसान साथी कम दाना देने के लिए चिक्स का जो ड्रिंकर फीडर होता है उसको कम कर देते हैं, बड़ा मुर्गी का ड्रिंकर फीडर हो, होता है उसको कम कर देते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। खास करके जो छोटे चिक्स होते हैं उसके पास पर्याप्त मात्रा में फीडर और ड्रिंकर होना चाहिए, नहीं तो शुरुआती दिनों में उसका वज़न सही तरीक़ा से नहीं बढ़ेगा तो वो लास्ट तक सही तरीक़ा से बढ़ नहीं पाएगा। इसलिए जब आप चिक्स लाते हैं, मान लिया जाए आपने सौ चिक्स लाया हुआ है तो आपको चाहिए तीन चिक्स ड्रिंकर, तीन चिक्स फीडर, इसके अलावा चाहिए तीन बड़ा ड्रिंकर और तीन बड़ा फीडर। इतना सौ मुर्गी के लिए पर्याप्त होता है। और इसके अलावा अगर आप फीड में बचत करना चाहते हैं तो उसके लिए आप फ्री रेंज का उपयोग कर सकते हैं, या तो फिर घर का बना हुआ फीड का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों अगर आज के डेट में आप मुर्गी पाल रहे हैं तो आपको घर का फीड बनाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, या तो फ्री रेंज में छोड़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आज के डेट में जो फीड है उसका रेट चालीस से पैंतालीस रुपया प्रति केजी के हिसाब से हो गया है। मान लिया जाए आपने सोनाली मुर्गी पाला हुआ है तो सोनाली मुर्गी एक किलो होने में तीन किलो पाँच सौ ग्राम दाना खा लेती है। और अगर आज के डेट में आपको कंपटीशन में बने रहना है तो आपको लगभग आधा दाना का बचत करना पड़ेगा। यानी कि जहां पर आपकी मुर्गी तीन किलो पाँच सौ ग्राम दाना खा रही है, वहां पर आपको डेढ़ के जी कम दाना खिला करके मुर्गी को तैयार करना पड़ेगा।
दोस्तों, आज के समय में फ्री रेंज के लिए जिसके पास जगह है उसको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है। बस उनको थोड़ा सा उसमें बरसीन घास या तो नेपियर घास या कुछ ऐसे पत्तीदार पौधे लगाने हैं जिसको मुर्गियां खाती है और उसी से आपका 50 परसेंट दाना का बचत हो जाएगा। मुर्गी को आपको सवेरे छोड़ना है और दिन भर फ्री रेंज एरिया में ही वो चरेंगी और उसके बाद जैसे ही शाम होता है उनको थोड़ा-थोड़ा दाना आप दे दें जिसको खा करके वो रात को सो जाएंगी। लेकिन अगर आप दिन रात रेडीमेड फीड ही देते हैं तो आपका कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा आ जाएगा और कंपटीशन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। फ्री रेंज में अगर आप फार्मिंग करते हैं तो आपका फीड का खर्च आ जाता है सत्तर रुपये, चिक्स मिल जाता है आपको तीस रुपये और अन्य खर्च आपका हो जाता है बीस रुपये का, यानी कि एक सौ बीस रुपये में आपका एक के जी सोनाली मुर्गी तैयार हो जाता है। अगर आप फ्री रेंज में फार्मिंग करते हैं तो आपको वैक्सीनेशन विशेष तौर से करना ही करना है, क्योंकि इधर उधर घूम रही है, कई प्रकार की बैक्टीरिया वायरस आपके मुर्गियों पर अटैक कर सकते हैं। इसके अलावा हर बीस दिन में आपको तीन दिन के लिए एंटीबायोटिक जैसे कि टेट्रासाइक्लिन, लिक्सन, एमोक्सिसिलिन या तो फिर कई प्रकार के जैसे नियोडॉक्स वगैरह एंटीबायोटिक आते हैं, उनको आप अपने मुर्गियों को ज़रूर दें। दोस्तों, अगर आप 120 से 140 रुपये में एक केजी सोनाली मुर्गी तैयार कर लेते हैं तो आपका मार्केटिंग बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि उसको आप 150, 170 या 250 तक आराम से सेल कर सकते हैं। आपका जितना मन लगे उतना कम में सेल कर सकते हैं और अगर अच्छा ग्राहक मिल जाए, अच्छा रेट मिल जाए तो उसमें भी आप आसानी से सेल कर सकते हैं। दोस्तों, आज के समय में ज़्यादा दाना खाने वाला और मुलायम मांस वाला मुर्गी न पालें और अगर पालते हैं तो अपने एरिया में एक बार पता लगा लें कि उसका मार्केटिंग कैसा है, उसका डिमांड कैसा है, क्योंकि बहुत से जगह में जो मोटा पैर होता है यानी कि मुलायम मांस वाला जो ब्रीड होता है उसको थोक में 120 से 130 रुपये में मांगा जाता है और चिल्लर में 150 से 170 रुपये तक वो सेल होता है। तो इसलिए आप अपने एरिया में एक बार ज़रूर पता लगा लें कि किस ब्रीड का हमारे एरिया में ज़्यादा डिमांड है और ज़्यादा रेट मिलता है, उसी हिसाब से आप अपने सेट पे चूजा डालें। दोस्तों, मान लिया जाए आपने 200 मुर्गी पाला हुआ है जिसको एक केजी करने में 120 रुपया खर्च आता है, तो आपका टोटल जो खर्च होता है वो चौबीस हज़ार रुपये होता है। और अगर आप उसको 170 रुपये के हिसाब से भी सेल करते हैं तो वो चौंतीस हज़ार रुपये का बन जाता है। दोस्तों, सोनाली मुर्गी 170 रुपये प्रति केजी के हिसाब से आसानी से बिक जाता है और कहीं-कहीं पर तो ये 250 से 300 रुपये केजी के हिसाब से भी सेल होता है। तो ठीक है दोस्तों, आज के इस video में बस इतना ही और इसी तरह से मुर्गी पालन से रिलेटेड video हम अपने chainal पर लाते रहते हैं। और अगर आप भी मुर्गी पालन में intrest रखते हैं तो chainal को subscribe करके बेल आइकन को दबा लीजिए, ताकि जब भी इस तरह का video chainal पर आए सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो ठीक है, मिलते हैं फिर एक नई video नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।